आज की चर्चा का विशे है जेनेटिक एरोजन यानि अनुवाशिक अपर्दन हम जानेंगे अनुवाशिक अपर्दन क्या है एव अनुवाशिक अपर्दन के क्या क्या कारण है जिनकी वजह से अनुवाशिक अपर्दन यानि जेनेटिक एरोजन हमारी स्पेसीज में होता है तो सबसे पहले हम जानते हैं what is genetic erosion the gradual loss of various form of a cultivated species and of its wild forms और wild relatives it means जब किसी species के germ plasm या genotype या wild forms या wild relatives में कमी होने लगती है तो उसे हम अनुवांशिक अपरदन यानि genetic erosion कहते हैं day by day आप देख रहे हैं कि हमारी plants के case में देखें या animal के case में देखें कि बहुत सारी species हैं लुप्त होने के कगार पर हैं या फिर किसी बहुत सारी species जोंके हम wild relatives देखें या wild forms देखें तो आज देखने को नहीं मिलता है यह ही genetic erosion है या किसी species के wild forms या wild relatives का धीरे-दीरे कमी होना यह genetic erosion या अनुवांशिक अपरदन कहलाता है अब इस अनुवांशिक अपरदन के क्या-क्या कारण है यह हम discuss करेंगे सबसे पहला कारण है कि replacement of land races with improved varieties आप इस समय देखेंगे कि कोई भी wild forms को cultivate नहीं करता है कोई भी उनको multiplication नहीं करता है या कोई भी उनको कंजर्म नहीं करता है केवल और केवल हम improved variety ओं पर ध्यान देते हैं तो यह एक जो main कारण है genetic erosion का कि हमने land races की जगे पर improved variety को replacement कर दिया तो यह genetic erosion का कारण है दूसरा कारण है कि modernization of agriculture यानि हमने क्रिशी का आदुन की करण कर दिया इसकी वज़े से आप देखेंगे कि दूरेशन में आप देखते थे कि वैद होते थे और वैद बहुत सारी wild forms को है जे medicine use करते थे उनका cultivation करते थे लेकिन आज कोई भी वैक्ती medicine देशी medicine use नहीं करता है और medicine use नहीं करता है इसलिए हम wild forms को कोई की भी cultivation या उनको कंजर्ब नहीं करते हैं तो modernization की वज़े से भी हमारे फसलों में genetic erosion हुआ है यानि जो wild forms थी किसी भी species की उनमें कमी आई है एक example के तौर पर देखें कि पहले के duration में हम लोग बैलों से खेती करते थे लेकिन आज ट्रेक्टर से खेती करते हैं ट्रेक्टर के खेती करने से हमें बैलों की संख्या में बहुत बड़ी कमी देखने को आज के duration में मिलती है तो हम कह सकते हैं कि जो काव इस पेसी जहें बहुत से इंडिकस इसकी इस यह ब्रीट्स में इसकी में यह कमी होने लगी है तो आदोन की करण जो क्रिसी का हुआ है उसकी वज़े से हमारा जेनेटिक एरोजन हुआ है यानि बहुत सारी स्पेसीजों में कमी होने लगी है तीसरा कारण है कि extension of farming into wild habitats यानि जंगलों में जा करके हमने खेती करना स्टार्ट कर दिया जंगलों को काटना स्टार्ट कर दिया जंगल के काटने से बहुत सारी जो wild forms थी हमारी स्पेसीजों की वो नश्ट होने लगी for example आप देखें shifting cultivation यानि जूम खेती जूम खेती एक इसका बहुत बड़ा example है कि हमने जंगलों में जा करके जंगलों को काट करके और खेती करना स्टार्ट कर दिया यानि जो wild habitats थी उनको हमने नश्ट कर दिया और अपनी खेती का वहाँ पर जा करके विस्तार कर दिया जिस चोथा कारण है के grazing in wild habitats यानि हमने जो wild forms हमारी जंगलों में होती थी जंगलों में तो जंगलों में हमने गाय को पैसुओं को चाराना स्टार्ट कर दिया और पैसुओं का चारा गाह बनाना हमने जंगलों में स्टार्ट कर दिया जंगलों को काट कर गे हमने चारा किरा बना वह आज देखने को नहीं मिलते हैं क्योंकि हमने चारा गाह मुवाइल एविटेट्स में यानि जंगलों में बना करके जंगलों में काट करके चारा गाह बनाए हैं उसकी बज़े से भी हमारा जनेटिक एरोजन हुआ है नेस्ट करेड़ेक डवलपमेंट ओफ टाउन, सिटीज, रोड, एरपोर्स, एंड इंडिस्टि एरिया आप करेंट की स्टेटस देखें इंडिया की तो इंडिया में बहुत सारे टाउन्स डवलप हो रहे हैं यानि सिटीज बनाई जा रहे हैं बहुत अच्छे अच्छे घर सिटीज बस आ रहा हैं जंगलों में जाकर के तो उससे वाइल्ड रिलेटिव सदेव एड़े कम होते जा रहे हैं दूसरी चीज देखें आपका रोड बहुत डवलप हो रहे हैं इंडिया में खास करके इस सरकार में देखें प्रजेंट की सरकार में तो बहुत ज्यादर र जंगल नस्ट करके जंगलों को काट करके तो इनने रोड बनाएं तो रोड इनकी वजह से बहुत सारी इरोजन हुआ यानि बहुत सारी वाइड इस्पेसीज की जो वाइड इस्पेसीज वो नश्ट हुई है काटने से या फिर कि उनके हनन से तीसरी चीज़ हम बात करें एयर्पूर्स एयर्पूर्स अब इंडिया में बहुत ज्यादा यह पूर्स बने लगे और वो जो कल्टिवेटिड लैंड है जहाँ पर कल्टिवेशन होता है उसको कम किया जा रहा है या फिर जहां वाइल्ड फोर्म्स में बहुत सारे जंगल हुआ करते थे जहां पर बहुत सारी इसपेसीज होती थी उनको काठ करके एयरपोर्ट बनाया जा रहे हैं कि मैं मैं नेस्ट कि इंट्रेस्ट्रिष अता में जांए यह मद्देश में जाए तो इंडर्श्ट्रिश्टेंडर्या जहां पर डवल यहाँ पर पहले के ड्रेशन दore जंगल यहां पर वां वहां से जो वाइल्ड फॉर्म्स में जो भी इस पेसीज हैं थी वह सारी की सारी नस्ट हो गई या उनको काट दिया गया वहां पर विंडिक बना दी गई वहां पर कमपनी तयार की कर दी गई तो यह जो डवलोपमेंट हो रहे हैं यह हमारे जेनेटिक एरोजन के लिए बहु मिद्ध कम होने लगेगी क्योंकि आज करेंट का स्टेटर स देखें और आज कि दस साल बाद का स्टेटर स देखेंगे अप तो इसमें बहुत ज्यादा जो वाइल्ड छेतर है जो जंगल का से उसको काट कर ही हम महापर टाउन बनाएंगे सिटी बनाएंगे रोड और फेक्टरी तयार करेंगे तो यह बहुत सारे फेक्टर्स हैं जो हमारे जनेटिक एरोजन को बढ़ावा देते हैं प्रिया व्यूर्स इसी प्रकार की अधिक जानकारी के लिए देखते रहें एग्री कोचंग इंडिया